तो फ्रेंड्स, लास्ट आपने कंपैरिजन तो ट्रिपल एट का देखा होगा। ट्रिपल एट काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर था Dimensity 7200 के सामने, लेकिन आज का कंपैरिजन है Dimensity 7200 versus Snapdragon 870। तो देखते हैं कि क्या आज पावरफुल प्रोसेसर हो पाता है Snapdragon 870 Dimensity 7200 के सामने। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, वीडियो में आपको पूरा कंक्लूजन बताऊंगा, आपके सारे डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करूंगा, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं प्रोसेसर वाला channel tech room. Basic information, announce date, class, model number and TDP आपकी स्क्रीन के सामने थोड़ा बताता हूँ टीडीपी एंड क्लास में। क्लास देखिए, स्नैपड्रैगन का फ्लैगशिप है, डायमेंसिटी का मिड रेंज आता है। टीडीपी में जो Dimensity 8 watt base processor है, स्नैपड्रैगन एक 6 what base processor है, तो थोड़ी सी परफॉर्मेंस आपको टीडीपी की वजह से डायमेंसिटी में अभी के लिए बेटर देखने को मिलेगी। लेकिन जो फ्लैगशिप लेवल क्लास का चिपसेट दिया गया है स्नैपड्रैगन में, फ्लैगशिप नाम लिखने का बस वो नहीं है, फ्लैगशिप होने की वजह से इसमें आप काफ़ी चीज़ें इंप्रूव कर दी जाती हैं, जैसे video recording support, RAM support, internal parts and internal जो यूज़ किया गया है वो सब सामान। एंड अब बात की जाए यहाँ पे आर्किटेक्चर की, तो आर्किटेक्चर वाइज दोनों प्रोसेसर ऑक्टा कोर दिए गए हैं। डायमेंसिटी में 2 कोर 2.8 कॉर्टेक्स ए सेवन हंड्रेड फिफ्टीन मिलता है, 6 कोर 2 गीगाहर्ट्ज़ का कॉर्टेक्स ए फाइव हंड्रेड टेन दिया गया है। स्नैपड्रैगन में मिलेगा first core 3.2 Cortex A seventy seven, three core 2.42 Cortex A seventy seven, बाकी 4 कोर 1.8 गीगाहर्ट्ज़ का कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव। यहाँ से जो फ्रीक्वेंसी बेटर है स्नैपड्रैगन की है, बट यहाँ पे जो कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सेवन है कंपेटेबल है ए सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टीन के, एंड जो 3 कोर 2.42 वो भी कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सेवन है स्नैपड्रैगन में। तो अभी के लिए जो परफॉर्मेंस आपको बेटर देखने को मिलेगी वो है Dimensity 7200। नेक्स्ट अब बात करते हैं फ्रीक्वेंसी सपोर्ट की, तो Dimensity 2800 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक आएगा, स्नैपड्रैगन 3200 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक आ जाता है। 3200 मेगाहर्ट्ज़ पे होने की वजह से थोड़ी परफॉर्मेंस बढ़ती है स्नैपड्रैगन की, बट अभी आगे नहीं है स्नैपड्रैगन। एंड फैब्रिकेशन की बात करें तो जिसका जितना स्मॉल फैब्रिकेशन होता है उतना बेटर प्रोसेसर होता है वो। डायमेंसिटी एक 4 नैनोमीटर बेस्ड टेक्नोलॉजी प्रोसेसर है, वही स्नैपड्रैगन एक 7 नैनोमीटर बेस्ड टेक्नोलॉजी प्रोसेसर है। तो यहाँ से स्नैपड्रैगन की परफॉर्मेंस एंड बैटरी दोनों ही जाएगी, तो अभी के लिए डायमेंसिटी बेटर है। अब बात करते हैं ग्राफिक सपोर्ट की, तो ग्राफिक सपोर्ट में डायमेंसिटी में मिलेगा Mali G six hundred ten M C four का आर्किटेक्चर वॉलहॉल 2 है। स्नैपड्रैगन मिलेगा एडनो 650 एंड एडनो 650 काफ़ी पावरफुल है, इसमें मिलेगा एडनो 600 का आर्किटेक्चर है। दोनों प्रोसेसर के जो जीपी फ्रीक्वेंसी है थोड़ी डिफरेंस है। यहाँ पे जो डायमेंसिटी है 1130 मेगाहर्ट्ज़ के साथ क्लॉक आती है, स्नैपड्रैगन जो है 670 मेगाहर्ट्ज़ के साथ क्लॉक आती है। फ्लोटिंग पॉइंट्स की बात करें तो जो डायमेंसिटी है 1000 क्रॉस कर जाएगा, स्नैपड्रैगन 1373 72 स्कोर करता है, मतलब बेटर परफॉर्मेंस फ्लोटिंग पॉइंट्स के मामले में स्नैपड्रैगन में आती है। लेकिन अभी जितना हमने स्पेक्स देखा उसके हिसाब से डायमेंसिटी में बेटर परफॉर्मेंस आएगी।
मेमोरी टाइप की बात करें तो मेमोरी टाइप दोनों प्रोसेसर में L P D D R five support दिया गया है, बट फ्रीक्वेंसी आपको डायमेसिटी में बेटर देखने को मिलेगी। थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ की है, जिसकी वजह से इसमें परफॉर्मेंस थोड़ी सी और बेटर हो जाएगी, जबकि स्नैपड्रैगन में आपको two thousand seven hundred and fifty megahertz की स्पीड दी गई है, जिसकी वजह से थोड़ी सी परफॉर्मेंस कम हो जाएगी। एंड यहाँ पे बात करें स्टोरेज टाइप की, दोनों में यू एफ एस 3.1 का मैक्सिमम सपोर्ट दिया गया है। गेमिंग की बात करते हैं तो गेमिंग में देखिए डायमेसिटी का डेटा मैंने वीवो वी ट्वेंटी सेवन से लिया है, स्नैपड्रैगन का Realme G T Neo three T से लिया है। पबजी मोबाइल की बात करें तो यहाँ पे सिक्सटी नाइन्टी का सपोर्ट मिलेगा। ग्राफिक सपोर्ट में स्नैपड्रैगन बेटर होने वाला है। अल्ट्रा एच डी के साथ अल्ट्रा पे गेम अनलॉक मिलती है, जबकि डायमेसिटी में एच डी आर अल्ट्रा का सपोर्ट दिया गया है नॉर्मल, जो कि हर प्रोसेसर के साथ आजकल मिल जा रहा है। एंड यहाँ पे बात करें कॉल ऑफ ड्यूटी की, तो यहाँ पे सिक्सटी सिक्सटी सपोर्ट मिलेगा। ग्राफिक सपोर्ट में दोनों प्रोसेसर वेरी हाई सपोर्ट करते हैं, बट स्नैपड्रैगन में मैक्स का भी सपोर्ट मिलता है। एंड जैसा भी मैंने बोला एच डी आर अल्ट्रा सभी प्रोसेसर में देखने को मिला है, वो low end class and normal class में नहीं देखने को मिला है, एक हाई क्लास में ही देखने को मिला है। जैसे कि आपको सेवन टू डबल जीरो में तो देखने को मिल रहा है, Snapdragon seven seventy eight G में मिलेगा, seven seventy eight G plus में मिलेगा, सेवन एटी टू जी में भी वही मिलेगा, eight zero two zero, eight zero five zero में भी वही मिलेगा, एंड यहाँ तक कि आपको नाइन हंड्रेड एंड नाइन ट्वेंटी में भी यही मिलता है। एंड अब बात करते हैं वीडियो कैप्चर की। वीडियो कैप्चर में जो डायमेसिटी सपोर्ट है फोर के थर्टी एफ का है, स्नैपड्रैगन का एट के थर्टी एफ सपोर्ट है, प्लेबैक भी ऐसी सेम है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन में स्नैपड्रैगन मच बेटर है, three thousand eight hundred forty into two thousand one hundred sixty pixels का सपोर्ट करेगा, जबकि डायमेसिटी जो है one thousand nine hundred twenty into one thousand two hundred pixels का ही सपोर्ट करता है। दोनों के पास अपने अपने एन पी यूज दिए गए हैं। कनेक्टिविटी की बात करें तो दोनों प्रोसेसर फाइव जी सपोर्ट करते हैं, एल टी के ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू का सपोर्ट मिलेगा, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री एंड five point two की टेक्नोलॉजी मिल जाएगी, एंड वाईफाई में वाईफाई सिक्स का सपोर्ट मिल जाता है। अब बात करते हैं बेंचमार्क की, बेंचमार्क स्कोर्स की। सिंगल कोर परफॉर्मेंस में डायमेसिटी का स्कोर 850 होगा, स्नैपड्रैगन का स्कोर 995 होगा। वहीं मल्टी कोर की बात करें तो जो डायमेसिटी है 2300 स्कोर करेगा, स्नैपड्रैगन जो है 3370 स्कोर करेगा। हाँ, कुछ चीज़ें जो है स्नैपड्रैगन में काफ़ी वीक दी गई थी, जिससे आपको लग रहा होगा कि परफॉर्मेंस कैसे बेटर हो गई, लेकिन ये फ्लैगशिप लेवल क्लास का प्रोसेसर है तो बेटर होना ही था इसे। एंड यहाँ पे बात की जाए जो Antutu बेंचमार्क स्कोर है, डायमेसिटी का 6 लाख आएगा, वहीं स्नैपड्रैगन का 7 लाख आता है। वो थोड़ा बहुत अभी ऑप्टिमाइजेशन की जरूरत है डायमेसिटी में, जबकि स्नैपड्रैगन एक वेल ऑप्टिमाइज्ड एंड काफ़ी पॉपुलर प्रोसेसर है ये। एंड यहाँ पे बात किया जो थ्री डी बेंचमार्क स्कोर की, डायमेसिटी का 4000 प्लस आएगा, स्नैपड्रैगन का 4305 आएगा। एडनो 650 लगा है तो थोड़ा बहुत क्लोज जाता है माली जी सेवेंटी सेवन के। कंक्लूजन बताता हूँ कि आपको कौन सा प्रोसेसर लेना चाहिए। मेरा रिकमेंडेशन है कि दोनों ही प्रोसेसर अच्छे खासे प्रोसेसर हैं, आपको अपना बजट देखना पड़ेगा एंड कौन से फ़ोन में क्या लग के आ रहा है ये देखना पड़ेगा। है तो यहाँ पे जो परफॉर्मेंस आपको मिलेगी डायमेसिटी का 57 है, स्नैपड्रैगन का 70 है। बेटर परफॉर्मेंस आपको स्नैपड्रैगन मिलेगा एंड काफ़ी मुझे लगता है स्नैपड्रैगन का परफॉर्मेंस जो है काफ़ी स्टेबल है, 870 इसीलिए मुझे लगता है जाना भी जाता है। गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करें डायमेसिटी का स्कोर 55 आएगा, स्नैपड्रैगन का स्कोर 67 आता है। तो आपको जो गेमिंग अगर स्पेशली गेमिंग के लिए लेना है तो स्नैपड्रैगन रिकमेंडेड है, अदरवाइज आप Dimensity seven two double zero की तरफ भी जा सकते हैं। हाई इन क्लास का प्रोसेसर है, एच डी आर अल्ट्रा वाली गेमिंग देता है।
एंड अब बात करें बैटरी लाइफ की, तो बैटरी लाइफ में थोड़ा डिफरेंस, क्या मेजर डिफरेंस है, Dimensity 93 स्कोर करेगा जबकि स्नैपड्रैगन का स्कोर 79 है 7 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी की वजह से। एंड अपने पर्सनल स्कोर की बात बता रहा हूँ कि कौन सा प्रोसेसर है बेटर। मुझे जो पर्सनली बेटर लगा वो स्नैपड्रैगन है। कि डायमेंसिटी का स्कोर 63 है, स्नैपड्रैगन का स्कोर 70 है। देखिए परफॉर्मेंस के मामले में स्नैपड्रैगन बेटर है, ग्राफिक्स के मामले में स्नैपड्रैगन बेटर है ग्राफिक्स सपोर्ट के मामले में। एंड यहाँ पे आपको बैटरी लाइफ में जो डायमेंसिटी बेटर देखने को मिल जाएगा and L P D D R support के में जो फ्रीक्वेंसी आती है वो डायमेंसिटी बेटर देखने को मिल जाएगा, जबकि स्नैपड्रैगन में आपको वीडियो कैप्चर बेटर मिलता है, एल टी कैट का सपोर्ट बेटर मिलेगा, वाईफाई 6 का भी सपोर्ट मिल जाता है, ब्लूटूथ 5.2 की टेक्नोलॉजी मिल जाती है। तो ज़्यादातर मेजर चीज़ें जो है बेटर दी गई हैं वो स्नैपड्रैगन में। हाँ, अगर आप battery efficient processor and high class processor खोज रहे हैं तो Dimensity 7200 एक बेटर चॉइस होने वाली है आपके लिए। अगर आप इन दोनों प्रोसेसर में से कोई प्रोसेसर बाई कर रहे हैं तो बताइएगा जरूर, ताकि और लोगों की भी हेल्प हो जाए, वो लोग आपसे वहीं डायरेक्ट कमेंट सेक्शन में ही पूछ लेंगे। और ये वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मेरी हेल्प हो जाए। Thanks for watching.